पठार। पठार उठी हुई एवं सपाट भूमि होती है। यह आसपास के क्षेत्रों से अधिक उठा हुआ होता है तथा इसका ऊपरी भाग मेज के समान सपाट होता है। किसी पठार के एक या एक से अधिक किनारे होते हैं, जिनके ढाल खड़े होते हैं। पठारों की ऊंचाई प्रायः कुछ सौ मीटर से लेकर कई हज़ार मीटर तक हो सकती है। पर्वतों की तरह पठार भी नए या पुराने हो सकते हैं। भारत में दक्कन पठार पुराने पठारों में से एक है। केन्या, तंजानिया तथा युगांडा का पूर्वी अफ्रीकी पठार एवं ऑस्ट्रेलिया का पश्चिमी पठार इस प्रकार के उदाहरण हैं। तिब्बत का पठार विश्व का सबसे ऊँचा पठार है, जिसकी ऊंचाई माध्य समुद्र तल से 4000 से 6000 मीटर तक है। पठार बहुत उपयोगी होते हैं, क्योंकि उनमें खनिजों की प्रचुरता होती है। यही कारण है कि विश्व के बहुत से खनन क्षेत्र पठारी भागों में स्थित हैं। अफ्रीका का पठार सोना एवं हीरों के खनन के लिए प्रसिद्ध है।
भारत में छोटा नागपुर के पठार में लोहा, कोयला तथा मैंगनीज के बहुत बड़े भंडार पाए जाते हैं। पठारी क्षेत्रों में बहुत से जलप्रपात हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ नदियाँ ऊंचाई से गिरती हैं। भारत में छोटा नागपुर पठार पर स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित हुंडरू जलप्रपात तथा कर्नाटक में जोग जलप्रपात इस प्रकार के जलप्रपातों के उदाहरण हैं। लावा पठार में काली मिट्टी की प्रचुरता होती है। जो उपजाऊ है एवं खेती के लिए काफ़ी अच्छी होती है। कई पठारों में रमणीय स्थल होते हैं। जो पर्यटकों को आकर्षित करते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र 6.5 दिया गया है, जिसमें पठार की तस्वीर दिखाई गई है। पृष्ठ संख्या 45 मैदान। मैदान समतल भूमि के बहुत बड़े भाग होते हैं। वे सामान्यतः मध्य समुद्री तल से 200 मीटर से अधिक ऊँचे नहीं होते हैं। कुछ मैदान काफ़ी समतल होते हैं। कुछ उर्मिल तथा तरंगित हो सकते हैं। अधिकांश मैदान नदियों तथा उनकी सहायक नदियों के द्वारा बने हैं। नदियाँ पर्वतों के ढालों पर नीचे की ओर बहती हैं तथा उन्हें अपरदित कर देती हैं। वे अपरदित पदार्थों को अपने साथ आगे की ओर ले जाती हैं। अपने साथ ढोए जाने वाले पदार्थों जैसे पत्थर, बालू तथा सिल्ट को वे घाटियों में निक्षेपित कर देती हैं। इन्हीं निक्षेपों से मैदानों का निर्माण होता है। सामान्यतः मैदान बहुत अधिक उपजाऊ होते हैं। यहाँ परिवहन के साधनों का निर्माण करना आसान होता है। इसलिए ये मैदान विश्व के सबसे अधिक जनसंख्या वाले भाग होते हैं। नदियों के द्वारा बनाए गए कुछ बड़े मैदान एशिया तथा उत्तरी अमेरिका में पाए जाते हैं। एशिया में स्थित भारत में गंगा एवं ब्रह्मपुत्र का मैदान तथा चीन में यांगत्से नदी का मैदान इसके प्रमुख उदाहरण हैं। मैदान मनुष्यों के रहने के लिए सबसे उपयोगी क्षेत्र होते हैं। यहाँ की जनसंख्या बहुत अधिक होती है, क्योंकि मकानों के बनाने तथा खेती के लिए यहाँ समतल भूमि की प्रचुरता होती है। उपजाऊ मिट्टी के कारण यह भाग खेती के लिए काफ़ी उपयुक्त होता है। भारत में गंगा का मैदान देश में सबसे अधिक जनसंख्या वाला क्षेत्र है।
इस पृष्ठ पर चित्र 6.6 दिया गया है, जिसमें मैदान की तस्वीर दिखाई गई है। स्थल रूप एवं लोग। स्थल रूपों की विभिन्नता के अनुरूप ही मानव विभिन्न प्रकार से जीवन यापन करते हैं। पर्वतीय क्षेत्रों का जीवन कठिन होता है। मैदानी क्षेत्रों का जीवन पर्वतीय क्षेत्रों की तुलना में सरल होता है। मैदानों में फ़सलें उगाना, घर बनाना या सड़कें बनाना पर्वतीय क्षेत्रों की तुलना में अधिक आसान होता है। पृष्ठ संख्या छियालीस। विभिन्न प्रकार के स्थल रूपों पर रहने वाले लोगों के रहन सहन के तरीकों में कुछ अंतर होता है। क्या आप उनमें से कुछ अंतरों को बता सकते हैं? कभी-कभी प्राकृतिक आपदाएँ, जैसे भूकंप, ज्वालामुखी उद्गार, तूफ़ान या बाढ़ बहुत विनाश कर देते हैं। इन आकस्मिक घटनाओं के बारे में जागरूकता पैदा करके हम इनमें आने वाले खतरों को कम कर सकते हैं। हम कितने तरीकों से जल एवं स्थल को उपयोग में ला सकते हैं, इसका पता हम अपने आसपास के क्षेत्र से लगा सकते हैं। प्रायः हम स्थल का उपयोग गलत तरीके से करते हैं, जैसे उपजाऊ भूमि पर मकानों का निर्माण करना। इसी प्रकार हम लोग कूड़ा किसी भी भूमि पर या पानी में फेंक देते हैं, जो कि उन्हें गंदा कर देता है। हमें प्रकृति के इस महत्वपूर्ण वरदान का उपयोग इस प्रकार नहीं करना चाहिए।
उपलब्ध भूमि केवल हमारे ही उपयोग के लिए नहीं है। यह हमारा कर्तव्य है कि हम आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए पृथ्वी को सुरक्षित रखें। इस पृष्ठ पर चित्र 6.7 दिया गया है, जिसमें अरुणाचल प्रदेश में स्थित रस्सी से बने हुए एक पुल की तस्वीर दिखाई गई है। साथ ही इसी पृष्ठ पर चित्र 6.8 भी है, जिसमें एक प्रदूषित नदी की तस्वीर दिखाई गई है। स्वच्छ भारत मिशन। स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है और स्वस्थ शरीर के लिए स्वच्छ पर्यावरण, विशेष रूप से साफ जल, वायु तथा स्वच्छ वातावरण प्राथमिक आवश्यकताएं हैं। इन सभी प्राथमिक आवश्यकताओं को सभी लोगों को सुलभ कराने हेतु भारत सरकार द्वारा स्वच्छ भारत मिशन कार्यक्रम चलाया जा रहा है। यहाँ इस पृष्ठ पर तथा अगले पूरे पृष्ठ पर क्रम से 10 चित्र दिए गए हैं और हर एक चित्र को क्रम से 1 से 10 तक की संख्या से दर्शाया गया है। फिर इसी के साथ इसी बॉक्स के एक कोने में इनसे संबंधित कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। प्रश्न एक, चित्र संख्या एक से दस को ध्यान से देखिए और प्रत्येक के लिए एक एक वाक्य लिखिए। प्रश्न दो, चित्र संख्या एक, दो तथा सात में दिखाए गए स्थल रूपों के नाम बताइए। प्रश्न तीन, चित्र संख्या नौ में दिखाए गए स्थल का उपयोग किस कार्य के लिए हो रहा है? प्रश्न चार, चित्र संख्या तीन, छह, आठ तथा नौ में आपको कौन सी गतिविधियाँ दिखाई दे रही हैं?
पृष्ठ संख्या सैंतालीस। प्रश्न पाँच। चित्र संख्या चार और पाँच में किस प्रकार के घर दिखाई दे रहे हैं? प्रश्न छह। चित्र संख्या तीन तथा आठ में दिखाई गई जल क्रीड़ाओं के बारे में बताइए। प्रश्न सात। चित्र संख्या एक तथा दस में दिखाए गए परिवहन के साधनों के बारे में बताइए। पृष्ठ संख्या अड़तालीस। अभ्यास। प्रश्न एक। आगे दिए गए प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। पहला, प्रमुख स्थल रूप कौन-कौन से हैं? दूसरा, पर्वत एवं पठार में क्या अंतर है? तीसरा, पर्वतों के विभिन्न प्रकार कौन-कौन से हैं? चौथा, मनुष्यों के लिए पर्वत किस प्रकार उपयोगी हैं? पांचवा, मैदानों का निर्माण किस प्रकार होता है? छठा, नदियों द्वारा निर्मित मैदान सघन जनसंख्या वाले होते हैं, क्यों? सातवां, पर्वतों में जनसंख्या कम होती है, क्यों? प्रश्न दो, सही उत्तर चिन्हित कीजिए। पहला, पर्वत पठारों से भिन्न होते हैं। क, ऊंचाई, ख, ढाल, ग, अभिमुखता। दूसरा, हिमानी कहाँ पाई जाती हैं? क, पर्वतों में, ख, मैदानों में, ग, पठारों में। तीसरा, दक्कन पठार कहाँ स्थित है?
क, केन्या, ख, ऑस्ट्रेलिया, ग, भारत। चौथा, यांगत्से नदी कहाँ बहती है? क, दक्षिण अमेरिका, ख, ऑस्ट्रेलिया, ग, चीन। पांचवा, यूरोप की एक महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला कौन सी है? क, एंडीज, ख, एल्प्स, ग, रॉकीज। प्रश्न तीन, खाली स्थान भरें। पहला, समतल भूमि वाले विस्तृत क्षेत्र को रिक्त स्थान कहते हैं। दूसरा, हिमालय एवं एल्प्स रिक्त स्थान पर्वतों के उदाहरण हैं। तीसरा, रिक्त स्थान क्षेत्रों में खनिजों की प्रचुरता होती है। चौथा, रिक्त स्थान पर्वतों का एक क्रम है। पांचवा, रिक्त स्थान क्षेत्र कृषि के लिए सबसे अधिक उत्पादक क्षेत्र होते हैं। आओ कुछ करें। पहला, आपके राज्य में किस प्रकार के स्थल रूप पाए जाते हैं? इस अध्याय के आधार पर बताएँ कि वे स्थल रूप लोगों के लिए किस प्रकार उपयोगी हैं। मानचित्र कार्य। पहला, विश्व के मानचित्र पर निम्नलिखित को चिन्हित कीजिए।
अ पर्वत श्रृंखलाएँ, हिमालय, रॉकीज तथा एंडीज। ब पठार, तिब्बत।